धोस्तो हमारे यूटीब चनल में आप लोका स्वागत है तो देख सकते हैं दोस्तो हमारे खिट आ चुके हैं और खेत आने के बाद दिख़ते पूर आप लोगो हरा भरा दीक रहा होगा तो देखिए वो देखिए मैडम जी काम कर रही है तो वहाँ आप लोग को लेके चलेंगे तो सबसे पहले हमारा खित का नजादा देख लो बहुत अच्छा धान हुआ हरा भरा भी हुआ है दोस्तों और उसके बाद हिक्तर चलते हैं मैडम के बास तो यह देखिए दोस्तों हमारा धान पुरा हरा भरा दिख रहा है और देख सकते हैं यह देखिए मैडम यही पर काम कर रही है तो आप लोग को दिखाते हैं यह क्या काम कर रही है तो सबसे पहले दिखाते हैं दोस्तों देखे दोस्तों ये है घांस तो ये हो जा रहा है दोस्तों इसे खीचना पड़ेगा अगर ये ने खीचोगे तो धान नहीं होगा दोस्तों देखे बहुत सारा है ये देखता है आप लोगों को दिक रहा हो कुछ अलग हट के दिक रहा हो दोस्तों तो वो खरपतवार है और गहांस पूस है तो उसे हम लोगों निकालने आए हैं तो चलो आप लोगो मेडम जी किस तरह के मतलब गहांस पूस को खीच रहे हैं उसको देखने के लिए जाते हैं आप लोगों को तादा बता दिया कि यह वाला घास की ज़रे चलो चलते हैं अब धान भी बहुत ही जवरदस्त दिख रहा है दोस्तों काफी अच्छा दिख रहा है और यह देखिए दोस्तों अब मेडम जी कुछ बोलना चाहेंगी और देखिए नाजरी में घास पूस भी है हेलो दोस्तों कैसे वाप सब लोग तो हम लोग खेत आए हैं देखिए और यह देखिए क्या है मेरे हाथ में यह घास है हमारे खेत में बहुत घास हो गया है खपतवार तो खीचने आए हैं और देखिए मैं क्या पाई हूं यह देखिए यह हैं गोंगी है दोस्तों हमारे कि खूझने के लिए आए हैं और देखिये मोसम कितना अच्छा है बदली बदली चाया हुआ है और पास में ही जंगल है बहुत ज्यादा हुआ है देखिये तो सुबे से आई हुँ मैं खीचने के लिए और मच्छड भी काट रहा है देखिये कर लेती हूं मैं तो यह के दोस्तों ठोड़ा फूटा गांसपुस लगा वहा है और दिख सकते हैं अच्छा दिख रहा है और यह के दोस्तों आप मोगें। पूरा हरा वहर दिखा देता हूं चा रहो तरफ यह देखी जंगल यह हैं तो सिधा हं लोग ले हैं तो फिलाल हमारी खेत में पानी भी नहीं था देखिए कल बहुत ज्यादा बारी सुआ है तो आप खेत में पानी भरा है नहीं तो हमारा खेत सुखा पड़ा था और घास को नहीं निकालेंगे तो इस तारा घास बड़ा बड़ा हो जाएगा और हमारा धान हो जाएगा चोटा चोटा तो इसलिए हम लोग इसको आए हैं निकालने के लिए देखिए कैसे निकार्यों में और साथ मैं क्या मिर रहा है घूंगी और भी घूंगी मिर जाएगा तो सब्दी बनाएंगे तो ये देखिए दोस्तों ये आगर हम अभी नहीं करेंगे तो ये बहुत लंबा लंबा हो जाएगा बढ़ जाएगा दोस्तों धान से बड़ा बड़ा हो जाएगा और धान को उसे कल्ले नहीं आएंगे तो कम होगा तो ये देखे दोस्तों हम लोग से बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा तो हम लोग थोड़ा इस्किप करते हुए थोड़ा सा इस्किप कर रहे हैं दोस्तों उसके बाद ही आप लोग को दिखाते हैं लास्ट का सीन तो चलो थोड़ा इस्किप करते हैं यह देखे दोस्तो जितने भी खर-पत्वार सब निकाल चुके हैं और भी बचा हुआ है कलाएंगे तो हम लोग अभी घर जा रहे हैं खानाह HARना भी नहीं बनाया हैं तो हम लोग घर जा रहे हैं मधि यह धन मेला पकर कि ओ इधन में फावडा पकरता हूं यह देखिंए भावडा लिके आये थे और नाली वाली भी बांद रहे थे हम लोग और उसके बाद ही हम लोग आप चलते हैं ये दखिए तो चलो चलते हैं दोस्तों हम लोग तो अभी हम लोग घर जाएंगे आप लोगो दिखाते हैं हमारा घर का नजारा तो चलो चलते हैं इसकी दोस्तों हम लोग से घर आ गये तो देख सकते हैं एक साइंकी रवाला चला गया और इधर दिखिए ये देखिए खेस से काम पिरने के लिए आ रही हैं और सीड़ दर्दे कर रही है तो अभी नहाएं की जश्ट नहाएं कि उसके बाद ही ना घुरुरे गंदे हो गई तो नहां भी है तो देख सकते सीड़ दर्दे होने काण थोड़ा से सो रही है ये दिखिए अचानक कल से हो रहा है दोस्तों फिर वह लोग के चले गए थे तो देखिए सीर कूः किस तरह से रही है तो मैं आगर मैं देखता हूं थोड़ा चेक करता हूं यह देखिए बहु slip कर रही वोर रही थी तबूर्वर toxicity मैं टेबलेट कर आए है हो टेबलेट cuts और उसके बाद यह देखिए इधर को है मैं इधर यह देख सकते हैं इधर से वार सीदर्द कर रहा है यह देखिए चेक कर रहा था कि कहाँ पर दर्द कर रही है तो मैं अभी सहर के तरफ जाओंगा उसके बाद टेबलेट ला दूँगा यह दिखिए तो मैं टेबलेट ला दिया हूं दोस्तों तो जा के खाएगे भी तो दोस्तों यह दिखिए बड़ेशन नेक्स्ट वडियो के लिए फिर्मिलिक दोस्तों अप्लोको बाइबाइबाइब